बोलो।
मैं स्कूल जा रही
अच्छा, स्कूल में बच्चे हैं कि दोस्त हैं तुम्हारे?
दोस्त।
दोस्त। अच्छा, बाय कर दो, जाओ, मैं कुछ बता दूं बच्चों को।
हेलो।
हेलो, जाओ, जल्दी आना। हाँ, लंच कर लेना। ठीक है। नहीं, बंद नहीं करना है, खुला रहने दो, उसी पे सेट किया है ना। और खोल दो, और खोल दो, बस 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 बस, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट्स, आज वो समय आ गया है कि मैं आपको याद दिलाऊं कि आप पढ़ो। मैं आपको कहूं कि आप सुबह शाम घूमना छोड़ो। देखो, कहने से कुछ नहीं होता है, ठीक है ना। आपके अंदर, अपने अंदर वो बातें स्वयं आनी चाहिए। अपनी आदतों को लेकर के आप स्वयं चिंतित रहेंगे, उसमें सुधार करेंगे, परिवर्तन करेंगे, तो निश्चित रूप से उसका आपको फ़ायदा मिलेगा। खैर, ये सब बातें तो बहुत सारी मोटिवेशनल वीडियो में बताई जाती हैं। और आज के टाइम में मैं आपको क्या बताने वाला हूँ वो ये है कि जो हमारे चैनल पर मैम कभी हिंदी, कभी रसायन विज्ञान, कभी भौतिक विज्ञान की मोस्ट इम्पॉर्टेंट सवाल का कलेक्शन लाती हैं, जो बार-बार एग्जाम में रिपीट होते हैं, उसको वो बताती हैं। कभी सिर्फ क्वेश्चन बताती हैं तो कभी आंसर के साथ बताती हैं। तो आप उनकी वीडियो को इग्नोर मत करिए, उनकी वीडियो को इग्नोर मत करिए, ठीक है। वो एक एमबीए की स्टूडेंट हैं और आपसे काफ़ी ज़्यादा सीनियर हैं। और इतना ही नहीं, काफ़ी रिसर्च किया जाता है, टॉपिक सेलेक्ट किया जाता है उनके द्वारा। फिर मुझे वो दिखाती हैं कि सर देखिए, ये इतनी बार क्वेश्चन आया, ये इतनी बार क्वेश्चन आया है। एक मिनट, किसी का कॉल आ गया। तो मैम जब वो चीज़ सेटिस्फाइड हो जाती है, मेरे पास आती है, तो मैं उसको कहता हूँ हाँ ये क्वेश्चन ज़रूर बच्चों को बताइए। तो ऐसा समझिए कि वो मेरे द्वारा, उनके द्वारा, दो लोगों के द्वारा काफ़ी स्टडी होने के बाद तो इसकी वीडियो बनती है, आपके लिए अपलोड की जाती है। तो आप उन वीडियो को आखिरी तक देखें, कॉपी में लिखें, नोट करें। अभी बताइए आप, आप जिस स्कूल में पढ़ते हैं, जिस ट्यूशन में पढ़ते हैं, offline, offline school, offline coaching, क्या कोई ऐसा स्कूल कोचिंग है जो हाथ से लिख करके इम्पोर्टेंट सवाल या टाइप करके इम्पोर्टेंट सवाल आपके लिए बताता है? नहीं बताता है। स्कूल वाले आए, पढ़ाए, चले गए। टीचर वहाँ दस हज़ार, बारह हज़ार, आठ हज़ार, पाँच हज़ार की जॉब कर रहे हैं। वे जितना काम उनको मालूम है उतना काम किए चले गए। उनको ये फ़र्क नहीं पड़ता कि आप इम्पोर्टेंट नहीं पढ़ेंगे तो हो सकता है आपका नंबर कम आए, वो ऐसा कुछ नहीं सोचते हैं। लेकिन मैं मेरे चैनल पर या अन्य किसी चैनल पर जो भी यूट्यूब टीचर हैं, मेहनत से पढ़ाते हैं, इम्पोर्टेंट सवाल ढूंढते हैं, लिखते हैं, वीडियो बनाते हैं, सॉल्व करते हैं, अपने अपने ट्रिक से बताते हैं, चिल्लाते हैं, टाइप करवाते हैं, कलरफुल, ताकि आपको समझ में आए।
तो कहने का मतलब यह है कि आपकी जो ऑफलाइन दुनिया है उससे ज़्यादा आपके बारे में आपके यूट्यूब वाले टीचर लोग सोचते हैं। तो आप इन बातों का ज़रूर सम्मान करिए, वीडियो का ज़रूर रिस्पेक्ट करिए, तो इन बातों का ज़रूर आप ध्यान रखिएगा। आप, मैं समझता हूँ सौ अगर ऑफलाइन स्कूल होगा तो शायद एक दो स्कूलों में ऐसा होता होगा कि बच्चों का एग्ज़ाम नज़दीक आ रहा है तो अब टाइप करवा के या वैसे ही हर चैप्टर का इम्पोर्टेंट सवाल, इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, या हर विषय का इम्पोर्टेंट सवाल, इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, न्यूमेरिकल भी, थ्योरिकल भी, पत्र लेखन, मतलब जो चीज़ों आपने पढ़ा नहीं, आप स्कूल नहीं गए या कभी गए कभी नहीं गए, जो आपका छूट गया वो सब कौन रिवाइज करवा रहा है? ऑफलाइन में कहीं हो रहा? नहीं हो रहा, ना ऑफलाइन स्कूल में ना ऑफलाइन कोचिंग में। ये सच है, मैं अपनी तारीफ नहीं कर रहा हूँ, पूरे यूट्यूब कम्युनिटी की बात बता रहा हूँ। यहाँ पर चैनल पर जितनी भी वीडियोज अपलोड होती है मेरे द्वारा या किसी दूसरे चैनल के द्वारा, सारे लोग मेहनत कर रहे हैं। आपको, आप कुछ भूलें ना, आपसे कुछ छूट ना जाए, ये आपको हमेशा याद दिलाते रहते हैं। हाँ, ये मानता हूँ कि आपने दस चैनल सब्सक्राइब कर लिया तो दिन भर में दसों का अगर पाँच पाँच वीडियो का नोटिफिकेशन आया तो पचास नोटिफिकेशन आया। अब पचास नोटिफिकेशन आप सबको इग्नोर करने की आदत डालिए। जब कोई चीज़ ज़रूरत से ज़्यादा होती है तो उसका अपने आप दुरुपयोग होने लगता है, आप करो या ना करो। जैसे आपने दस चैनल या पंद्रह बीस चैनल सब्सक्राइब कर लिया, ठीक है, आपको अच्छा लगता गया वीडियो, सबका आपने सब्सक्राइब करते चले गए। तो इसमें हो क्या रहा है कि एक चैनल पर पाँच या दस वीडियो अपलोड हो रही डेली, सबका नोटिफिकेशन आ रहा, थंबनेल कितना मेहनत से बन रहा है, और आप आते ही कभी इग्नोर कर दोगे डायरेक्ट, कभी बीस सेकंड देख के छोड़ दोगे, कभी एक मिनट देख के छोड़ दोगे। मतलब आप ये डिसाइड कर ही नहीं पाते हो कि मुझे क्या देखना क्या नहीं देखना है। इस नाते आप हर वीडियो को दो मिनट देख करके हटा देते हो, इम्पोर्टेंट वीडियो को। तो भाई जानते हो इसमें लॉस तुम्हारा है, और इस लॉस से बचना कैसे है वो बता रहा हूँ। अभी आपके पास टाइम है, आप गिने चुने एक विषय का एक टीचर, जो एक विषय मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री, ये तीनों सब्जेक्ट के लिए कम से कम तीन टीचर आप सेलेक्ट करो। वो तीनों टीचर एक ही चैनल पे हो सकते हैं, वो तीनों टीचर अलग-अलग चैनल के हो सकते हैं, ठीक है। आप बस तीन विषय के लिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी या फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ के लिए तीन टीचर चुन लो। अब ये तीन टीचर अगर तीन चैनल पे मिलते हैं तो तीन चैनल सब्सक्राइब करके रखो, और अगर एक ही चैनल पे मिलते हैं तो एक ही सब्सक्राइब करके रखो, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि आपके पास नोटिफिकेशन जो ज़रूरत से ज़्यादा आता है वो लिमिटेड आएगा, और जब आपने बेस्ट टीचर सेलेक्ट करके चैनल सब्सक्राइब किया तो आपको बेस्ट वीडियो आ रही हैं नोटिफिकेशन के रूप में, तो आप उनको पूरा वॉच करो। ये समझो कि इसी टीचर को आपने महीने का पाँच सौ रुपया फीस दिया, साल का छः हज़ार दिया, यही टीचर आपके लिए सबसे बेस्ट है। ऐसा फील करके उनकी पूरी वीडियो वॉच करो, पूरा देखो, नोट करो, याद करो, नोट्स बनाओ, फार्मूला शीट बनाओ, जो हो सकता है एग्जाम की तैयारी के लिए वो सब कुछ करो इन टीचर की वीडियो को देख करके। इससे जानते हो क्या होता है, तुम्हारा टाइम बचेगा, तुम अच्छी चीज़ों को ख़राब चीज़ों को इग्नोर करने में अपना जो वक्त ज़ाया करते थे ना, वो वक्त बचेगा। और प्लस हमेशा इस कन्फ्यूजन से बचे रहोगे कि यार ये अच्छा नहीं पढ़ा रहा, इससे तो अच्छा ये पढ़ा रहा। चार दिन बाद किसी और टीचर की वीडियो दिख गई, उसका देख लिए कुछ, तो उसके में खो गए, पिछले वाले को भूल गए। फिर चार दिन बाद किसी अच्छे टी-, दूसरे टीचर, यूट्यूब का काम है बार बार आपको नई नई चीज़ें भेजता रहेगा, दिखाता रहेगा। आप सब्सक्राइब करो चाहे ना करो, आपके ब्राउजर फीचर में दिखता रहेगा। तो यूट्यूब अपना काम कर रहा है कि अपने क्रिएटर की वीडियो चलवा रहा है ज़बरदस्ती आपके पास भेज भेज के। लेकिन आप साइंस के स्टूडेंट हो, समझदार स्टूडेंट हो, अब आपको लिमिटेड संसाधन में ही काम करना है। ज़रूरत से ज़्यादा अगर बल्ब रूम के अंदर लग जाए, ठीक है, तो खूब रोशनी होगी, बट उसका नुकसान भी हो सकता है। हो सकता है आपको नींद नहीं आए रात में। इस नाते एक या दो बल्ब ही लोग लगाते हैं, ठीक है। ऐसे ही आप अगर अपने जीवन में प्रकाश के लिए टीचर सेलेक्ट किए हैं यूट्यूब पर, तो ज़रूरत से ज़्यादा होगा तो वही बात होगी ना, किसका सम्मान करे, किसका ना करे, किसकी वीडियो देखे, किसकी छोड़े। अभी छोड़ना सही है कि बाद में छोड़े, या अभी छोड़ देते हैं बाद में देख लेंगे, ऐसा कुछ मत करिए। पढ़ाई हमेशा प्रकृति की तरह है, समय की तरह, जो रुकता नहीं है, चलता रहता है, ठीक है। वो किसी वक्त का वक्त इंतजार नहीं करता, वक्त चलता रहता। आपकी पढ़ाई ऐसे वक्त के साथ चलनी चाहिए। सही बात बता रहा हूँ। अब पचास बीस चैनल सब्सक्राइब कर लिए हो तो धीरे धीरे अनसब्सक्राइब करना शुरू करो। धीरे धीरे का एक ही दिन में कर सकते हो। बेस्ट चैनल पे रहिए, पूरी वीडियो देखिए, यकीन करिए। फ्री पढ़ाते हैं तो फ्री पढ़िए, पेड कोर्स देते हैं तो पेड कोर्स लीजिए। किसी भी यूट्यूब वाले टीचर का फीस एक हज़ार से ज़्यादा थोड़ी होगा। सभी लोग एक हज़ार के अंदर ही पढ़ा रहे हैं आपको, कुछ लोग सारा विषय पढ़ा रहे हैं, कुछ लोग एक दो विषय पढ़ा रहे हैं। तो आप फीस ना देखो ना, आपके माता पिता के मुंह से आपने सुना होगा पैसा हाथ की मैल है, तो आप भी इस बात को मानो, पैसा मैल है, जो हमेशा हाथ धुला जाएगा उसके साथ वो धुल जाएगा। मतलब कभी हज़ार खर्च हुआ, कभी दो हज़ार खर्च हुआ। अभी छठ का त्यौहार, दीपावली का त्यौहार आया, इसमें भी तो लिमिटेड संसाधन का ही इस्तेमाल होता था, लेकिन लोग अनलिमिटेड खर्च करते हैं। पटाखों में हज़ार दो हज़ार, शौक मौज में हज़ार दो हज़ार, जो सिर्फ वैलिड है। एक दिन के लिए कुछ चीज़ें हैं, कुछ चार दिन के लिए हैं, कुछ साल भर के लिए कपड़े वगैरह हैं तो है। लेकिन एजुकेशन अगर हज़ार पाँच सौ का आपने बढ़िया से ले लिया ना, उसकी वैलिडिटी अनलिमिटेड है, वो आपके जीवन में हमेशा रहेगा, हमेशा काम आएगा। बहुत लोगों के मुँह से मैंने सुना है, काफ़ी पढ़े लिखे कुछ बोल देते हैं और छात्र तो बोलते रहते हैं कि सर ये समाकलन अवकलन का हम यूज क्या करेंगे, इसका हमारे जीवन में क्या फ़ायदा है, हम्म, हम क्या करेंगे। मान लीजिए कि जो साइंस का स्टूडेंट है, बारहवीं के बाद उसका लाइन चेंज हो जाता है, वो आर्ट का स्टूडेंट बन जाता है, वो बीटेक नहीं करता है, आईआईटी नहीं करता है और बीएससी नहीं करता है, पॉलिटेक्निक नहीं करता है, तो फिर उसके जीवन में कहाँ काम आएगा ये गणित और ये विज्ञान। देखो बेटा, मैं बता दूँ, पहले गणित की बात करता हूँ। देखो, मस्तिष्क का विकास करने के लिए जटिल से जटिल काम मस्तिष्क को करना ही पड़ेगा। जिस तरीके से आप अपने शरीर को तंदुरुस्त करने के लिए कठिन से कठिन व्यायाम, कठिन से कठिन जिम, कठिन से कठिन योगा करते हो कि शरीर तंदुरुस्त रहे, निरोग रहे, स्वस्थ रहे, दीर्घकालीन जीवित रहे, उसी तरीके से अगर आपको मस्तिष्क का विकास करना है तो आपको कुछ कठिन से कठिन एक्सरसाइज करना है। तो मस्तिष्क का एक्सरसाइज क्या है? इसके लिए तो कोई व्यायाम है नहीं, कोई योगा है नहीं, कोई कुछ नहीं है। तो आपको क्या करना है? आपको तर्कयुक्त सवाल करने हैं। इन सवालों के साथ घिसते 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 आपके सोचने समझने की क्षमता इतनी ज़्यादा हो जाएगी कि कोई फ्यूचर की बात सोच सकते हो, कि कोई वस्तु है वो कैसे बनी है, उसमें क्या टेक्निक लगा है, क्या यूज हुआ है, वो सब सोच सकते हो। जब दिमाग का विकास रहेगा ना, तो आप अपने जीवन में कोई भी व्यवसाय करोगे, कोई भी रोजगार करोगे, कोई भी जॉब करोगे, वहाँ समझदार रहोगे, कॉन्फिडेंस की कमी नहीं रहेगी। ठीक है। अभी एक मजदूर को जो बहुत पैसे कमाने वाला हो और एक पढ़े लिखे को किसी एक वस्तु के बारे में बात करने के लिए कह दिया जाए तो पढ़ा लिखा व्यक्ति बस चुप हो जाएगा दो लाइन बोल के, सॉरी अनपढ़ व्यक्ति चुप हो जाएगा दो लाइन बोल के, लेकिन पढ़ा लिखा व्यक्ति दो लाइन की जगह बीस लाइन बोलेगा, दो घंटा भी बोलेगा। तो ये बात होती है यार, माइंड का डेवलपमेंट होगा, मस्तिष्क विकसित रहेगा तो आप bank, railway, SSC, IAS, PCS ये आर्ट वाले ही बच्चे करते हैं। जिसका दिमाग जितना ज़्यादा डेवलप रहेगा वो उतनी जल्दी उन चीज़ों को समझेगा, अपने दिमाग में रखेगा। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मान लो तुम एक लिस्ट निकालो, शायद नहीं निकाल पाओगे लेकिन पता करना, जो लोग I S P C S बन रहे हैं, अगर पूरे भारत में एक साल में एक हज़ार I S P C S select होते हैं तो उस एक हज़ार में से आठ सौ जो स्टूडेंट हैं, जो आठ सौ selected I S P C S हैं, वे कहीं ना कहीं साइंस स्ट्रीम से पढ़ाई किए हुए रहते हैं। जब उनकी डिग्री देखोगे ना, मान लो हर साल एक हज़ार सेलेक्ट हो रहे हैं जब भी वैकेंसी आ रही है, तो उस एक हज़ार में से जो आठ सौ स्टूडेंट हैं उनकी डिग्री चेक किया जाएगा तो पता चलेगा कि वो आई I T N है, वो बीटेक वाले हैं। हाँ, आई I T N और बीटेक वाले 800 स्टूडेंट लगभग आपको उनमें मिलेंगे। जो बाकी के 200 हैं वो बाकी के हर विषय से सेलेक्टेड हैं, मतलब बाकी का हर विषय पढ़े हुए रहते हैं। समझिएगा बात को। तो I S P C S में बीटेक का लड़का जल्दी सेलेक्ट होता है। क्यों? क्योंकि इंटर वो मैथ से अच्छे से पढ़ा, बीटेक चार पाँच साल अच्छे से पढ़ा, इतना डेवलपमेंट उसके दिमाग का हो गया कि वो उन चीज़ों को बहुत ज़्यादा आसानी से समझ लेता है, पकड़ लेता है, कर लेता है, याद कर लेता है। सोचने समझने की क्षमता उसके अंदर ज़्यादा रहती है। तो ये सब फैक्टर होता है भाई, ठीक है। ये आप नहीं लिस्ट जान पाओगे। तो जो लोग I S P C S की तैयारी कर रहे होंगे, ज़रा कभी उनसे इस पर चर्चा करिएगा कि अगर एक हज़ार स्टूडेंट बीटेक वाले कोई एग्ज़ाम दे और एक हज़ार स्टूडेंट उसी एग्ज़ाम को दूसरे डिपार्टमेंट से पढ़ाई किए हुए लोग एग्ज़ाम दे, तो संभावना सबसे ज़्यादा किसकी बनेगी कि वो सेलेक्ट होंगे? एक हज़ार वाले बीटेक वाले ज़्यादा सेलेक्ट होंगे कि बाकी विषय वाले ज़्यादा सेलेक्ट होंगे? तो आपको यही जवाब मिलेगा कि जो बीटेक किए हैं इसमें से ज़्यादा स्टूडेंट सेलेक्ट होते हैं और जो बाकी विषय पढ़े हैं उनमें से कम होते हैं। तो ये चीज़ होता है यार पढ़ने का। मैं अपना अनुभव बता रहा हूँ, इधर उधर से उड़ा के नहीं बता रहा हूँ, एकदम अपना रियल अनुभव। बाकी आप लोग समझदार हैं, करिए अपने मन की बात, कमेंट में लिखिए आज की वीडियो किसको किसको अच्छा लगा। Thank you.